एंडी टीवी के फाउंडर प्रनोराय और राधिका रॉय ने अपनी कमपनी के अधिकान शेयर अडानी गुरूप को ट्रांसफर करने का फैसला किया है जिसके बाद उनके पास केवल 5 प्रतिशत हिस्सेदारी बचे की शुकरवार को दोनों संस्थापकों ने एक्सचेंज फाइलिंग में इसकी जानकारी दी इस ट्रांसफर से अडानी गुरूप की हिस्सेदारी बढ़कर 64.72 प्रतिशत हो जाई की जो अभी 37.45 फिस्दी है वह इस खबर के सामने आने के बाद NDTV का शेयर 2.5 फिस्दी चढ़कर करीब 349.95 रूपय पर पहुँच गया है ये जानकारी देते हुए NDTV के फाउंडर प्रनो राय और राधिका रॉय का कहना था कि हमने साल 1998 में NDTV की शिरुवात इस विश्वास के साथ की थी कि भारत में पत्रकारता विश्व अस्तरी है लेकिन एक मजबूत और प्रभावी प्रसारण मंच की जरूरत है जो इसे बढ़ने और चमकने दे उन्होंने कहा कि वह 34 साल बाद मानते हैं कि NDTV एक ऐसी संस्था है जिसने उनकी बहुत सारी उम्मीदों और आदर्शों को पूरा किया है AMG Media Network का हालिया Open Offer के बाद अब NDTV में सबसे बड़ा शेर धारक है नतीजन आपसी समझोते से उन्होंने NDTV में अपने अधिकान शेरों को AMG Media Network को बेजने का फैसला किया है Open Offer लांच होने के बाद से गौतम अडानी के साथ हमारी चर्चा पॉजिटिव रही है हमारे तरब से दिये गए सभी सुझाओं को उन्होंने सकरात्मक और खुले पन के साथ सुईकार किया है इस बयान की माने तो प्रनराय और अधिका रॉय NDTV में पांच फिस्दी हिस्दी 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 हिस्दारी AMG Media Network को बेजने का फैसला किया है गौर्तलभे की अडानी समू इसी महीने ओपन ओफर के बाद NDTV का सबसे बड़ा शेयर होल्डर बन गया था अडानी समू ने ओपन ओफर के जरिये NDTV में अपने हिस्दारी 37 फिस्दी से अधिक बढ़ा दी थी अडानी गुरूप NDTV में 26 फिस्दी हिस्दारी लेना चाह रहा था लेकिन खुली पेशकस ने केवल 33 लाग शेयरों की पेशकस की थी वईडानी गुरूप को मीडिया कमपनी का सबसे बड़ा शेयरधारक बनने के साथ उसे कमपनी का चेर्मेन निउक्त करने का अधिकार मिल गया था इसके पहले NDTV के प्रमोटर्स प्रनोराय और राधिकाराय ने ततकाल प्रभाव से डारेक्टर के पत्स से इस्तिफादे दिया था नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24